हेलो welcome साथियों, Devbhoomi education point में आपका स्वागत है एक बार फिर से। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। बेहतरीन खुशखबरी के साथ आप मैं एक वीडियो लेकर और यहां पर आप लोगों के सामने हूं। तो यहां पर कुछ पद निकले हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा पद निकले हैं। हालांकि ये पूरे जो है पूरे भारत के लिए है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको अपने अलग-अलग स्टेट के लिए बताऊंगा। आपके स्टेट में उत्तराखंड में कितने हैं या फिर यूपी में, गुजरात में, सब जगह पर सबके अलग-अलग बताऊंगा। टोटल ग्यारह सौ उनचास यहाँ पर जो है CISF में पद आए हैं। तो समझ लेते हैं पूरी डिटेल क्या-क्या इसमें है। तो मैं इस पीडीएफ को अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा, वहां पर हमें ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरा वीडियो देखना, फिर लास्ट में पूरा वीडियो नहीं देखते हो उसके बाद पूछते हो कि ये क्या हुआ, ये क्या हुआ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है यहाँ पर सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी कि CISF में कुछ पद आए हैं, जो CISF constable और फायर रिक्रूटमेंट के हैं 2022 में 22 के लिए। तो यहाँ पर आपको एक शॉर्ट डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में हम बता रहे हैं। देखिए आप यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म जो भरने की तिथि है वो आप फॉर्म भर पाएंगे कल से, यानी कि 29/1/2022 से। जी हाँ, 29 जनवरी 2022 से आपको फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि फॉर्म भरने की डेट कल से शुरू हो जाएगी। और लास्ट डेट है इसकी 4 मार्च 2022, 4 मार्च 2022 तक इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। और अगर फीस भरने के लिए आप पूछेंगे तो 4 तारीख को ही इसकी लास्ट डेट है बॉस। फीस भरने की भी आप 4 तारीख के बाद फीस भी नहीं भर पाएंगे, यानी कि विंडो बंद कर दी जाएगी 4 मार्च को। ठीक है, तो एग्जाम डेट इसमें अभी जो है कोई एग्जाम डेट अभी फ़िलहाल नहीं अवेलेबल है, तो एडमिट कार्ड वगैरह एग्जाम डेट ये सारी बाद में आपको बता दी जाएंगी। उसके बाद एग्जामिनेशन फीस की बात करें तो जनरल, EWS और OBC इनके लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपये की इसमें फ़ीस रखी गई है। ST, SC और ESM के लिए यहाँ पर जीरो फीस रखी गई है, कोई भी फीस नहीं होगी। बाकी डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग वगैरह से फीस भरना है, ये सभी लोगों को पता होती है। मेन चीज़ पर आ जाते हैं तो यहाँ पर देखिए और CISF constable fire recruitment 2022, इसकी एज लिमिट सबसे पहले मैं बता देता हूँ आपको, तो 4/3/2022 को जो है कैलकुलेट होगी आपकी आयु। ठीक है, 4/3/2022 को जिस दिन लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रख लेना। आपकी जो मिनिमम एज है वो 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम एज की बात करेंगे तो 23 वर्ष आपकी एज होनी चाहिए। ठीक है, तो एज का फैक्टर यहाँ पर क्लियर कर लेना दोस्तों। ठीक है, और एज जो है आपकी 5/3/1999 से 4/3/2004 के बीच की होनी चाहिए, ना ही पाँच तीन नाइन्टी नाइन से पहले होनी चाहिए और ना ही चार तीन दो हज़ार चार के बाद होनी चाहिए। ठीक है, आप ये मोटा मोटा अंदाज़ लगा दो आप क्या इस डेट के बीच में पैदा हुए थे। ठीक है, इस धरती पर उत्पन्न हुए थे, अगर इसी बीच हुए हैं तो फिर ये आपके लिए है। अब आगे बात करते हैं एज रिलैक्सेशन की, तो एक्स्ट्रा जो है As per CISF constable fire 2020 recruitment rule, जो भी इसके रूल होंगे उसके अकॉर्डिंग जो है आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाने वाला है। और इसके लिए जो बात होगी कल को, इसके लिए बात होगी, मैं बाकी डिटेल आपको कल बता दूंगा, क्योंकि कल से फॉर्म भरे जाने शुरू होंगे और फॉर्म भरने का लिंक जो है वो भी मैं कल ही आपको दूंगा। इस पीडीएफ में लिंक डाल दूंगा और बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कल इसका लिंक मैं डाल दूंगा, ठीक है। बाकी सीआईएसएफ की जो वेबसाइट है वहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं। चलिए समझ लेते हैं यहाँ पर कांस्टेबल के पदों की। तो ग्यारह सौ उनचास पद यहाँ पर कुल मिला के हैं दोस्तों, ठीक है। कांस्टेबल फायर और फायर के लिए हैं तो अनरिजर्व्ड के लिए यहाँ पर चार सौ नवासी पद हैं, ओबीसी के लिए दो सौ उनचास है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ तेरह, एससी के लिए एक सौ इकसठ और एसटी के लिए एक सौ सैंतीस और टोटल यहाँ पर ग्यारह सौ उनचास पद, लगभग साढ़े ग्यारह सौ पद यहाँ पर को है। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ है वो मैं आपको बता दूं तो इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो क्या रहती है, शैक्षिक अर्हता क्या है। देखिए ये केवल मेल कैंडिडेट के लिए है दोस्तों। Ten plus two intermediate with science subject आपको चाहिए यहाँ पर, ठीक है। आप जो है ट्वेल्थ होनी चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। और उसके बाद आपकी हाइट जो है 170 और चेस्ट आपकी 80 सेंटीमीटर मिनिमम होनी चाहिए और 5 सेंटीमीटर आपको फुलाना पड़ेगा, ठीक है। 5 सेंटीमीटर फुलाने के बाद 85 होनी चाहिए और मिनिमम जो चेस्ट होगी वो 80 सेंटीमीटर आपकी होनी चाहिए, ये आप ध्यान रखेंगे। 170 इसमें हाइट मांगी गई है, 170 जो कि बहुत ज़्यादा है। उसके बाद जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे वहाँ पर आप देख सकते हैं जो रिजर्व कैटेगरी हैं या फिर हिल से आते हैं उन लोगों के लिए क्या इसमें बेनिफिट मिलता है, वो आप इसमें डिटेल्ड नोटिफिकेशन जब वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सीआईएसएफ कांस्टेबल के लिए आप मैं बता दूं, यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट वाइज है तो उत्तर प्रदेश में आप देख सकते हैं टोटल 112 पद हैं, ठीक है। तो जो अनरिजर्व्ड के लिए छियालीस हैं, ओबीसी के लिए 30 पद हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 11, एससी के लिए 24 और एसटी के लिए एक पद है। बात करूंगा उत्तराखंड की जो यहाँ पर खास हो जाता है तो यहाँ पर अनरिजर्व्ड के लिए दोस्तों टोटल पद देख लेते हैं। सबसे पहले केवल छः पद हैं यहाँ पर, देखिए बहुत कम है, लेकिन अगर पूरे भारत के परिप्रेक्ष्य में देखोगे तो फिर साढ़े ग्यारह सौ पद हैं। तो उत्तराखंड के लिए केवल यहाँ पर छः पद हैं, छोटा स्टेट है। यूपी जो है बड़ा स्टेट है, बहुत बड़ा स्टेट है, ठीक है। उसके बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आ, सारे डिटेल देख लो आप यहाँ पर, ठीक है, स्क्रीनशॉट रख लो। और राजस्थान वालों के लिए मैं टोटल बता दूँ थर्टी नाइन पद हैं और पूरा इसका स्क्रीनशॉट रख लो, ठीक है। बिहार में एक सौ तेईस पद हैं, ठीक है, अभी तक सबसे ज़्यादा बिहार में है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, ये पूरा जो है बिहार के लिए है। उसके बाद चंडीगढ़ में केवल एक ही पद है दोस्तों, ठीक है, जो भी जनरल के लिए है, अनरिजर्व्ड के लिए है। उसके बाद बात करते हैं दिल्ली की, तो दिल्ली में दस पद यहाँ पर को हैं, ठीक है, दस पद हैं दिल्ली में। आप देखिए पूरा ये जो है दिल्ली का और उसके बाद है हरियाणा, तो हरियाणा में देख सकते हैं केवल चौदह पद हैं। उसके बाद छत्तीसगढ़ देखते हैं, छत्तीसगढ़ में चालीस हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश में दोस्तों पचास पद हैं, ठीक है। उसके बाद झारखंड देखेंगे यहाँ पर सत्तासी पद हैं। उसके बाद पंजाब में जाएंगे, पंजाब में आपके पास केवल सोलह पद यहाँ पर को हैं। और गुजरात के लिए दोस्तों चौंतीस पद हैं, ठीक है। और गोवा के लिए बात करेंगे तो गोवा के लिए एक पद है, छोटा सा स्टेट है। उसके बाद हिमाचल प्रदेश की बात करें, चार पद हिमाचल प्रदेश के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए इकतालीस पद हैं और कर्नाटका के लिए यहाँ पर चौंतीस पद हैं। और उसके बाद केरला की अगर बात करें तो केरला के लिए यहाँ पर चालीस हैं और लद्दाख के लिए केवल एक पद है, और ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र की बात करेंगे, यहाँ पर सत्तर पद हैं, सत्तर पद महाराष्ट्र के लिए। मणिपुर के लिए दोस्तों ग्यारह पद रहने वाले हैं, ठीक है। तो मणिपुर के बाद आ जाते हैं मेघालय की तरफ। तो मेघालय में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर को जैसा कि मेघालय, तो ये मेघालय में तेरह पद हैं, ठीक है। उसके बाद बात करें मिजोरम की, तो मिजो मिजोरम में केवल पाँच पद हैं, नागालैंड में केवल सात पद हैं और उड़ीसा में अट्ठावन पद हैं दोस्तों, अट्ठावन उड़ीसा। पुडुचेरी के लिए ओनली वन और तमिलनाडु के लिए इकतालीस है और उसके बाद तेलंगाना के लिए तीस पद हैं और उसके बाद त्रिपुरा की बात करेंगे यहाँ पर पंद्रह हैं, अरुणाचल प्रदेश के लिए नौ पद हैं, आसाम के लिए यहाँ पर एक सौ तीन पद हैं, वेस्ट बंगाल के लिए यहाँ पर चौवन पद हैं और आंध्र प्रदेश के लिए उन्यासी पद हैं। तो यहाँ पर को मैंने प्रत्येक स्टेट की बता दी आपको किसमें कितने पद हैं और जो इम्पोर्टेंट फॉर्म को आपको कैसे भरना है वो मेन मेन जानकारी अगर आपको बता दूं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको CISF पुरुष भर्ती 2022 के उम्मीदवार जो भी हैं उनको 9 जनवरी 2022 से 4 मार्च 2022 के बीच जिनकी एज है वही इसमें आवेदन कर सकते हैं। ये सबसे पहले मैंने आपको बता ही दिया था। उसके बाद आपको फ़ोटो के लिए बता दूं, आपको ऑनलाइन फॉर्म ही ये भरे जाने हैं, ठीक है। आपका नवीनतम जो है एक फ़ोटो होना चाहिए और इसमें जो है फ़ोटोग्राफ तीन महीने से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप जो है इस जो ये फ़ोटो आपको पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो अपलोड करना होता है, आप इसको बना सकते हैं अपने खुद से। और उसके बाद उम्मीदवार CISF India नवीनतम नौकरी 2022 में भर्ती में आवेदन पत्र लागू करने से पहले पूरी सूचना को अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। ये आपको कुछ निर्देश दिए जाते हैं और सभी जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं, इसके एलिजिबिलिटी के डॉक्यूमेंट हैं, आईडी प्रमाण पत्र और एड्रेस के का पूरा डिटेल, मूल विवरण जो है और ठीक है पूरा जो मेन डिटेल है वो सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। और फ़ोटो, साइन और आईडी प्रूफ भी आपके पास होना चाहिए। फॉर्म भरने से पहले ये सारे स्कैन करके अपने पास रख लें, चाहे फ़ोन से स्कैन करें या फिर स्कैनर से करें। आवेदन पत्र जमा करने से पहले सभी आप जो है कॉलम्स को ध्यान से पढ़ लें और उसके बाद ही अब फॉर्म को भरें और लास्ट में उसका प्रिंट आउट अपने पास रख लें। और इसके लिए जो डिटेल्ड है वो मैं कल आपको बता दूंगा दोस्तों। इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर कल ये फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे, वहाँ पर मैं आपको इसका लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा और बाकी की जो डिटेल्स हैं वो मैं आपको बता दूंगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आपको मैं डिटेल इसका नोटिफिकेशन वो भी मैं आपके टेलीग्राम ग्रुप पर दे दूंगा। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है। ऐसी वीडियोस के लिए, दुनिया भर की इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो सब्सक्राइब करेंगे आप तो बेल आइकन भी प्रेस जरूर कर लेंगे, जिससे आपको हमारे अपडेट तुरंत मिल जाएंगे। हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद।